तो फाइनली रसिया ने अपना मिशन Luna 25 को 11 अगस्त को लॉन्च कर दिया है।
है।
चंद्रयान थ्री से पहले Luna 25 की लैंडिंग हो सकता है।
है।
सबसे बड़ा बात यह है कि रूस सैंतालीस साल बाद अपना मिशन मून पे भेज रहा है और यह सब कुछ अचानक से हुआ है। रसिया इस मिशन को 2021 में लॉन्च करने वाला था, लेकिन यूक्रेन से लड़ाई के कारण यह अपना मिशन लॉन्च नहीं कर पाया। और कुछ महीने पहले रसिया के स्पेस एजेंसी ने कहा कि इस मिशन अभी तैयार नहीं हुआ है लॉन्च करने के लिए। लेकिन ऐसे समय में चंद्रयान थ्री की चंद्रमा से बहुत कम दूरी यानी कि 170 किलोमीटर रह गई है और भारत चंद्रमा पर इतिहास रचने के करीब है। तभी रसिया ने अपना मिशन Luna 25 लॉन्च कर दिया और अब रसिया के स्पेस एजेंसी यह कह रही है कि उसका अंतरिक्ष यान भारत के चंद्रयान से पहले लैंडिंग कर सकता है।
कि
अगर ऐसा कुछ हुआ तो रसिया भारत की जगह दुनिया का पहला ऐसा देश बन जाएगा जिसका लैंडर चंद्रमा के साउथ पोल पर पहली बार सॉफ्ट लैंडिंग करेगा। रसिया के दिमाग में क्या चल रहा है वो तो मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आप ये वीडियो देखिए। रसिया ने मास्को से 5000 किलोमीटर दूर स्पेस सेंटर Luna 25 को लॉन्च किया।
10 секунд. Параметры системы управления ракетой-носителем
आपको पता होना चाहिए कि चंद्रमा के सतह पर अंतरिक्षयान भेजने वाला पहला देश अमेरिका नहीं बल्कि रूस था, जो उस समय सोवियत संघ हुआ करता था।
था।
वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में सोवियत संघ ने लूना वन और लूना टू के नाम के दो बड़े मून मिशन को लॉन्च किया था, जिसमें लूना वन चांद के बारे में जानकारी देने वाला पहला मिशन था और लूना टू चंद्रमा के सतह पर लैंड करने वाला पहला मिशन था।
था।
यानी कि चंद्रमा पे पहुंचने का रेस सोवियत संघ ने ही जीता था। लेकिन सोवियत संघ के मिशन सक्सेस के बाद रसिया फिर अपना कोई अंतरिक्ष यान चंद्रमा पर नहीं भेज पाया। और बात सिर्फ रसिया की नहीं, दुनिया का कोई भी देश चांद के साउथ पोल पर लैंडिंग नहीं कर पाया है। यह मून के नीचे वाला हिस्सा है। अंतरिक्ष और एरोस्पेस विशेषज्ञ गिरीश ने कहा कि चंद्रमा के दोनों ध्रुवों पर द वीक के रिपोर्ट के अनुसार पानी और बर्फ का पता चला है।
बी है।
दक्षिण ध्रुव में अस्थायी छाया और ठंडा तापमान वाला क्षेत्र अधिक है, इसलिए ऐसा माना जाता है कि वहां पे पानी और बर्फ अधिक मात्रा में हो सकती है। चंद्रयान थ्री साउथ पोल पे लैंडिंग करके ये इतिहास रचने वाला है। भारत का चंद्रयान थ्री चांद के कक्षा में प्रवेश कर गया है और 23 अगस्त को मून पे लैंडिंग करने वाला है। और रसिया खुद को पिछड़ते देखते हुए Luna 25 मिशन को लॉन्च कर दिया। अब बात करते हैं चंद्रयान थ्री के वजन के बारे में।
इसमें
इसका वजन उनचालीस सौ के जी है और यही Luna 25 के बात करें तो इसका वजन 1750 के जी है। कि Luna 25 पृथ्वी के एक साल के बराबर चंद्रमा पर मौजूद मिट्टी, वातावरण, पानी और धूल का अध्ययन करेगा, जबकि चंद्रयान थ्री सिर्फ चौदह दिनों तक ही चंद्रमा की सतह पर काम करेगा।
है। जगह
और इन दोनों अंतरिक्षयान में सबसे महत्वपूर्ण है ट्रेवल टाइम, यानी कि चांद पे पहुंचने का टाइम कितना लगेगा। चंद्रयान थ्री को बयालीस दिन लगेंगे और वही Luna 25 को 10 से 12 दिन लगेंगे। भारत ने जिस टेक्निक से चांद पर गया है स्लिक शॉट मैकेनिज्म कहते हैं, इसमें अंतरिक्षयान ग्रेविटेशनल फोर्स का इस्तेमाल करते हैं और चक्कर लगाते हैं।
उसे जिस और हैं।
इसमें बहुत कम खर्चा आता है और इससे ज़्यादा शक्तिशाली रॉकेट न होते हुए भी अंतरिक्ष मिशन को सफल बनाने की शक्ति आ जाती है, लेकिन इसमें समय ज़्यादा लगता है।
और है।
इसी का फायदा उठाते हुए रसिया ने अपना मून मिशन लॉन्च कर दिया।
इसी
जिससे वो भारत से पहले अपने अंतरिक्षयान को चंद्रमा की सतह पर लैंडिंग करा सके।
बाकी आप लोग कमेंट में चंद्रयान बेस्ट ऑफ़ लक लगा देना।
बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।